दोस्तों, आप सबको पता ही होगा कि दुनिया में अमेरिका के बाद दूसरा सबसे बड़ा मिलिट्री पावर है Russia. पर अगर दोनों देशों के नेवियों को कंपेयर किया जाए तो आपको पता ये भी चलेगा कि एक तरफ़ जहाँ पे अमेरिका के पास 11 ऑपरेशनल सुपर Aircraft carrier है तो वहीं पे Russia के बेड़े में सिर्फ़ एक ही Aircraft carrier है। अमेरिका के Aircraft carrier जहाँ पे एक लाख टन से भी अधिक वजनी और न्यूक्लियर पावर से लैस है तो वहीं पे Russia के पास इतने बड़े और इतने कैपेबल Aircraft carrier नहीं है। पर रिपोर्ट के मुताबिक Russia अमेरिका को काउंटर करने के लिए अपने नए एयरक्राफ्ट कैरियरों को भी निर्माण करना चाहता है। पर बड़ा सवाल यह है कि Russia को असल में किस तरीके के एयरक्राफ्ट कैरियरों का आवश्यकता है और ये आवश्यकता Russia को फ़िलहाल क्यों है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को इन दोनों सवालों का जवाब दूँगा और साथ में ये भी बताऊँगा कि कैसे Russia नया Aircraft carrier को बना के अमेरिका को चैलेंज कर सकेगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, किसी भी देश के पास अगर Aircraft carrier है तो एक तरीके से वो Aircraft carrier उस देश का पहचान बन जाता है। कीमत में काफ़ी महँगा और ताकत में काफ़ी आगे इस तरीके के प्लेटफॉर्मों का आवश्यकता बड़े बड़े देशों को इसलिए होता है ताकि वो अपने नेवल प्रेजेंस को पूरा दुनिया के सामने प्रदर्शित कर सके। इवन लड़ाई में भी और फोर्स पावर पोजीशन में भी इस तरीके के हथियारों को सबसे प्रमुख माना जाता है और नो डाउट Russia को भी ऐसे ही एयरक्राफ्ट कैरियरों का आवश्यकता है। पर अगर फ़िलहाल Russia के बेड़े को देखा जाए तो उसके पास कोई भी प्रेजेंट ऑपरेशनल Aircraft carrier नहीं है। Russia के बेड़े की एकमात्र Aircraft carrier Kuznetsov फ़िलहाल मेंटेनेंस और ओवरहॉलिंग के लिए dry dock में है। रिपोर्ट के मुताबिक ये जो Aircraft carrier है, ये नेक्स्ट ईयर के मध्य तक Russia को रिपेयर होकर मिलने वाला है नहीं। मतलब करीबन अभी भी Russia को डेढ़ साल तक बिना एयरक्राफ्ट कैरियरों के ही आगे बढ़ना पड़ेगा। और ये Russia के इतिहास में एक ऐसा दौर है जहाँ पे Russia को ऐसे हथियारों की आवश्यकताएँ भी है और Russia इस तरीके के हथियारों के ना होने के कारण एक तरीके से मिलिट्री फोर्स पावर प्रोजेक्शन में बिछड़ता जा रहा है। मतलब दोस्तों, फ़िलहाल शॉर्टकट में अगर कहा जाए तो Russia को अपने superpower के स्टेटस को बरकरार रखने के लिए Aircraft carrier के काफ़ी आवश्यकताएँ है। दूसरी तरफ़ Russia को न्यूक्लियर सबमरीनों के deployment को भी सिक्योर करने के लिए ऐसे एयरक्राफ्ट कैरियरों के काफ़ी अधिक आवश्यकताएँ है, क्योंकि माना जाता है कि जो सरफेस जहाज़ है वो काफ़ी हद तक ऐसे सबमरीनों के प्रोटेक्शन के लिए आवश्यक है, लेकिन Russian Navy के पास जो सरफेस जहाज़ है उसके air defense system फ़िलहाल बड़े मात्रा में हवाई हमले को रोकने में समर्थ नहीं है। ऊपर से अगर अमेरिका के बेड़े को देखा जाए तो उसके पास ग्यारह Aircraft carrier है और इनमें से अगर बड़े संख्या के एयरक्राफ्ट कैरियरों के द्वारा एक बड़े आकार के स्ट्राइक को अंजाम दिया जाता है तो Russia के इन जहाजों के पास Russia के शोर से बाहर होके इन एयरक्राफ्टों से अपने सबमरीनों को बचा पाना लगभग नामुमकिन होगा। मतलब सिंपली आप ये कह सकते हैं कि अगर किसी तरीके के सी बेस परमाणु हमला करने का आवश्यकता है तो Russia के इन सबमरीनों के तय ठिकाने तक पहुँच के हमला करने तक सर्वाइव करना लगभग नामुमकिन होगा। दूसरी तरफ़ अमेरिका के जो परमाणु शक्ति संपूर्ण सबमरीन है, वो दूर समुद्र में रह के ही Russia के ऊपर स्ट्राइक कर सकता है और ऐसे सबमरीनों को Russia के रेंज के बाहर जाके डिटेक्ट करने के लिए Russia को सी बेस्ड एंटी सबमरीन प्लेटफॉर्मों को भी बीच समुद्र में डिप्लॉय करना आवश्यक है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि अमेरिका के जैसे इतना अधिक ओवरसीज बेसेस Russia के पास नहीं है। मतलब Russia को अमेरिकी न्यूक्लियर पावर सबमरीनों को टैकल करने के लिए Aircraft carrier जैसे प्लेटफॉर्मों का आवश्यकता है, जो कि लंबे दूरी तक पेट्रोल करने वाले एंटी सबमरीन वॉरफेयर एयरक्राफ्टों को टेक ऑफ़ करा सके। मतलब Russia के सेफ्टी और सिक्योरिटी के साथ साथ परमाणु हथियारों के डिप्लॉयमेंट के लिए भविष्य में Russia को Aircraft carrier के काफ़ी अधिक आवश्यकता है और अगर Russia के द्वारा अभी से ही इसका तैयारी नहीं किया जाता है तो ये भविष्य में Russia को और अधिक मुश्किल में डाल सकता है। और अगर Russia की आवश्यकताओं को देखा जाए तो सोवियत जमाने में बनाए जाने वाले एक प्रोजेक्ट काफ़ी हद तक इस आवश्यकताओं को पूरा कर सकता है, जिसे ulyanovsk heavy nuclear power aircraft carrier कहा जाता है। रिपोर्ट के मुताबिक ओरिजिनली सोवियत यूनियन की तरफ़ से ऐसे दो जहाजों को निर्माण करने का इरादा बनाया गया था। पहला जहाज़ के हल का लेट डाउन 1988 में हुआ और साल 1991 होते तक Russia ने इसका 40 परसेंट कंस्ट्रक्शन संपूर्ण कर लिया था। पर दोस्तों, सोवियत यूनियन टूटने के बाद इस प्रोजेक्ट को कभी संपूर्ण नहीं किया जा सका और दूसरे जो Aircraft carrier बनाने का सपना था, वो भी कभी ड्राइंग बोर्ड से बाहर ना आ सका। पर फ़िलहाल अगर Russia के सिचुएशन को देखा जाए तो ऐसे एयरक्राफ्ट कैरियरों को बनाना Russia के लिए काफ़ी बड़ा चुनौती का कारण बन सकता है, क्योंकि इसके लिए लंबे एक्सपीरियंस की भी आवश्यकता है और साथ ही साथ काफ़ी बजट भी खर्चा होने वाला है। इवन Russia को अपने बेड़े के लिए कम से कम ऐसे चार सुपर कैरियर का आवश्यकता है। पर सवाल यह है कि Russia को एक साथ इतने एयरक्राफ्ट कैरियरों का आवश्यकता क्यों है? बेसिकली दो जहाज़ Russia को नॉर्दर्न और पैसिफिक फ्लीट में डिप्लॉय करना पड़ेगा, जबकि एक हमेशा कॉम्बैट रेडीनेस मोड में रहेगा ताकि जिस क्षेत्र में दबाव अधिक हो, वहाँ पे इसे भेजा जा सके। और इस दरमियान चौथा जहाज़ मेंटेनेंस और ओवरहलिंग के लिए रहे। मतलब दोस्तों, जैसे भारत को अपने दोनों शोर को प्रोटेक्ट करने के लिए तीन एयरक्राफ्ट कैरियरों का आवश्यकता है ताकि हमेशा दो Aircraft carrier डिप्लॉयड रह सके, वैसे ही Russia को अपने प्रोटेक्शन के लिए चार एयरक्राफ्ट कैरियरों का आवश्यकता है ताकि तीन Aircraft carrier हमेशा ऑपरेशनल रह सके। जबकि अगर ulyanovsk Russia के लिए पॉसिबल नहीं है तो Russia के सामने एक ऑल्टरनेटिव के रूप में छोटे आकार के लाइट Aircraft carrier हो सकता है, जो चालीस हज़ार से पचास हज़ार टन के दरमियान के वज़न के होगा। लेकिन अगर इसे अमेरिका के निमिट्स क्लास या फोर्थ क्लास के एयरक्राफ्ट कैरियरों के साथ कंपेयर किया जाए तो एक तरीके से अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियरों के सामने ये बच्चा ही है, क्योंकि एक लाख टन से भी वज़न में भारी और नब्बे से भी अधिक एयरक्राफ्टों को कैरी करने का क्षमता वाला न्यूक्लियर पावर निमिट्स क्लास के Aircraft carrier एक ऐसा बेड़े का हिस्सा है जिसमें कई तरीके के जहाज़ न्यूक्लियर पावर सबमरीन होता है। तो वहीं पे अमेरिका के सामने डायरेक्ट थ्रेट तो नहीं, लेकिन कम से कम Russia ऐसे छोटे एयरक्राफ्ट कैरियरों से अपने प्रोटेक्शन को काफ़ी हद तक इंश्योर कर सकेगा। जबकि दूसरी तरफ़ ऐसे छोटे एयरक्राफ्ट कैरियरों को बनाना आसान भी होता है और Russia इसे काफ़ी तेज रफ्तार से बना भी सकेगा और बजट के ऊपर भी ज़्यादा असर नहीं डालता है। दोस्तों, अगर फ़िलहाल देखा जाए तो Russia के क्राइमिया में स्थित क्रच शिपयार्ड में प्रोजेक्ट 23900 के अंतर्गत Russia फ़िलहाल दो एम्फीबियस असॉल्ट शिपों का निर्माण कर रहा है, जिसका वज़न चालीस हज़ार टन है। और Russia इनमें से एक जहाज़ को लाइट Aircraft carrier के प्रोटोटाइप के रूप में भी इस्तेमाल कर सकेगा, ताकि Russia ये जान सके कि कैसे ऐसे बड़े आकार के जहाज़ को निर्माण किया जाएगा। दोस्तों, ऐसे बड़े Aircraft carrier ना होना जहाँ पे Russian Navy के लिए एक सरदर्द बना हुआ है और वहीं पे दूसरी तरफ़ Russia के पास ऐसे बड़े जहाज़ फ़िलहाल बनाने का क्षमता नहीं होना एक तरीके से परेशानी का कारण है। तो वहीं पे अगर Russia ऐसे Aircraft carrier को निर्माण भी कर ले, तब भी Russia के लिए दूसरा और एक बड़ा सरदर्द है इसके ऊपर ऑपरेट करने वाले carrier base multi role fighter aircraft. फ़िलहाल Russia के एकमात्र Aircraft carrier के ऊपर सुखोई 33 और मिग 29 जैसे एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल हो रहा है। मिग 29 जहाँ पे एक मीडियम क्लास के फाइटर एयरक्राफ्ट है तो वहीं पे सुखोई 33 असल में एक हैवी वज़न के फाइटर एयरक्राफ्ट है। और Russia अगर हल्के वज़न के एयरक्राफ्ट कैरियरों को निर्माण करता है जिसमें कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टम ना हो तो उसके ऊपर ऐसे भारी वज़न के एयरक्राफ्टों को इस्तेमाल करना लगभग नामुमकिन होगा, जबकि मिग 29 के को अगर देखा जाए तो फ़िलहाल ये काफ़ी पुराना हो चुका है और इसका एकमात्र इस्तेमाल करता भारत भी इसे रिप्लेस करना चाहता है। मतलब Russia को एक ऑल्टरनेटिव ढूंढना पड़ेगा जो इस मुश्किल को भी दूर कर सके। Russia के सामने एक बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है सुखोई एस मतलब फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट के एक नेवल कैरियर बेस्ड वर्जन। पर दोस्तों, सुखोई एस को लेके भी Russia के सामने कई तरीके के चैलेंज है। दोस्तों, अगर इस एयरक्राफ्ट को देखा जाए तो इसके एयरफोर्स वर्जन को भी अभी तक बड़े मात्रा में निर्माण करना संभव नहीं हो पाया, क्योंकि Russia अभी तक इसके लिए फिफ्थ जनरेशन के प्रॉपर इंजन मतलब इजडेलिया थर्टी इंजन का डेवलपमेंट नहीं कर सका। दूसरी तरफ़ ये भी कोई हल्के वज़न के एयरक्राफ्ट नहीं है। सुखोई एस को भी एक हैवी एयरक्राफ्ट के रूप में देखा जाता है और ऐसे में अगर इतने बड़े आकार के एयरक्राफ्ट को कैरियर बेस्ड वर्जन में तब्दील किया जाता है तो ऐसे एयरक्राफ्टों को सिर्फ़ एकमात्र बड़े आकार के न्यूक्लियर पावर Aircraft carrier जिसमें कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टम हो, उसी में ही एकोमोडेट किया जा सकता है। जबकि Russia हल्के वज़न के सुखोई 75 नाम से सिंगल इंजन के एक फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट का भी निर्माण कर रहा है और रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि Russia इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करके अपने बेड़े के मिग 29 एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करेगा। मतलब सिंपली अगर Russia सुखोई 75 चेकमेट के एक कैरियर बेस्ड वर्जन को निर्माण करता है तो शायद Russia के लाइट Aircraft carrier के ऊपर मॉडर्न फाइटर एयरक्राफ्टों की आवश्यकताओं को पूरा करना संभव हो। पर अगर Russia जापान के जैसे ऑल्टरनेटिव को आजमाने का सोच रहा है मतलब अपने एम्फीबियस असॉल्ट शिपों को लाइट Aircraft carrier में तब्दील करने का सोच विचार रख रहा है तो शायद सुखोई एस सेवेंटी फाइव फ़िलहाल जिस मॉडल में निर्माण किया जा रहा है वो Russia का आवश्यकता ना पूरा कर सके। बेसिकली ऐसे एम्फीबियस जहाजों के ऊपर एयरक्राफ्टों को लैंड कराने के लिए वर्टिकल टेक ऑफ़ और लैंडिंग वाले एयरक्राफ्टों का आवश्यकता है। और Russia अगर सुखोई 75 को एक वर्टिकल लैंडिंग एयरक्राफ्टों के रूप में तब्दील कर सकता है मतलब एफ़ थर्टी फाइव वी के जैसे बना सकता है तो काफ़ी हद तक Russia के मुश्किल दूर हो सकेगा और Russia छोटे aircraft carrier even amphibious assault ship के साथ भी एयरक्राफ्टों के साथ अपने फोर्स प्रोजेक्शन कर सकेगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।